दुर्घटना का ये दृश्य गोवर्धन बाईपास के नगला देविया के समीप का है, जहां फरह से लगन सगाई समारोह में से बरसाना जा रही टाटा सफारी गाड़ी अनियंत्रित होकर नगला देविया के समीप पलट गई। इस दुर्घटना में 3 लोगों की मौत हो गई, वहीं 5 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। बताया जा रहा है कि ड्राइवर द्वारा शराब का सेवन किया गया था, जिसके चलते वह गाड़ी तेज गति में चला रहा था, जिसकी वजह से यह गंभीर दुर्घटना हो गई। गोवर्धन बाईपास पर शनिवार की देर रात्रि को दर्दनाक हादसे में 3 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं एक व्यक्ति की उपचार के दौरान मौत हो गई। फरह से लगन सगाई समारोह में से बरसाना जा रही टाटा सफारी गाड़ी अनियंत्रित होकर नगला देविया के समीप पलट गई, जिसमें 3 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं एक व्यक्ति की उपचार के दौरान गुरुग्राम के वेदांता अस्पताल में मौत हो गई। बताया जा रहा है कि ड्राइवर द्वारा शराब का सेवन किया जा रहा था, जिसके चलते वह गाड़ी को तेज गति में चला रहा था। अचानक गाड़ी नगला दिव्या के समीप आकर अनियंत्रित होकर पलट गई, जिसमें सूरज और लोकेश शंकर की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं धीरज की गुरुग्राम के अस्पताल वेदांता में उपचार के दौरान मौत हो गई। घटना के बारे में प्रत्यक्षदर्शी द्वारा बताया गया।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राम मेरा।
अच्छा, क्या घटना हुई है यहाँ?
सर इतने आ रही है कल गोवर्धन बाईपास होते, गोवर्धन वहीं से, और जो पलट गई रात में।
हाँ,
लगभग कितने आदमी थे इसमें?
इसमें सात है,
इसमें क्या आदमी मर गए?
3 यहाँ मर गए और उनके हमें मालूम नहीं, वो संभाल ले गए।
कहाँ से आ रहे थे, कुछ पता लगा इनका?
इतने बता रहे फरे हमारे लगन सगाई में तो बनते
लगन सा चढ़े कहाँ के, कुछ जानकारी?
बरसाने के बनने सर।
बरसाना के। लगभग क्या बजे की घटना है रात की?
10, 10:15 बजे के।
हादसे की वजह क्या निकल कर आई है?
जनपद मथुरा में थाना गोवर्धन के अंतर्गत पैठा गांव के समीप ये वाहन पलटने से इसमें 3 व्यक्तियों की मृत्यु कारित हुई है, जो फराह थाने से अपने किसी कार्यक्रम में भाग लेकर वापस आ रहे थे। इसमें 5 लोग घायल हैं, लोकेश, पवन और एक अन्य व्यक्ति की इसमें मृत्यु हुई है और घायलों को उपचार हेतु अस्पताल में भर्ती कराया गया है और शेष का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। इस पर मुकदमा लेकर विधिक कार्रवाई की जा रही है।
हादसे की वजह क्या निकल कर आई है?
हादसे की वजह गाड़ी पलटना आया है, वो अनियंत्रित होकर गाड़ी पलटी है, इसी से हादसा हुआ है।